हेलो फ्रेंड्स, आज कॉमिक बुक स्टोरीज में हम कवर करेंगे सबके favourite kickass leader star Lord की कॉमिक बुक origin story को।
Star Lord. Who? Star Lord, man. Legendary outlaw.
और हम अपने पिछले वीडियो में गार्डियन ऑफ the Galaxy के बाकी मेंबर्स की ब्रीफ ओरिजिन स्टोरीज को कवर कर चुके हैं, इसलिए उस वीडियो को चेकआउट करना मत भूलिएगा। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। स्टार्ट करने से पहले मैं बस इतना कहना चाहूँगा कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि ये हमें मोटिवेट करेगा और भी ऑसम और कूल कॉमिक बुक कंटेंट आप तक लाने के लिए। तो अब बिना किसी इंतजार स्टार्ट करते हैं।
Flew up through the clouds at night, was born to fight. Mythical, so mystical, think what you like. You could be the sword, the shield, defender of.
Star Lord को स्टीव इंगलहार्ट और स्टीव गन ने क्रिएट किया था और उसे सबसे पहले जनवरी 1976 में marvel प्रीव्यू इशू 4 में इंट्रोड्यूस किया गया। Star Lord की मूवी और कॉमिक बुक की ओरिजिन एक जैसी होने के बाद भी काफ़ी अलग हैं। दोनों ही मीडिया में ओरिजिन वहीं तक सिमिलर है जहां तक हमें पता है कि Star Lord के डैड एक एलियन हैं और वो उसकी माँ को छोड़कर चले गए थे, और इसके बाद स्टोरी चेंज हो जाती है। कॉमिक बुक्स में भी Star Lord की दो अलग अलग ओरिजिन स्टोरीज हैं विद सिमिलर बेस। पहली 1976 की है जब Star Lord को सबसे पहले इंट्रोड्यूस किया गया था और इसमें Star Lord हमारे मॉडर्न जाने पहचाने Star Lord से बहुत ही अलग दिखता था, मगर ये कॉमिक बुक उतनी सक्सेसफुल नहीं हुई। इसलिए हम चलते हैं दूसरी और latest Guardian of Galaxy issue 0.1 की origin story की तरफ। ये स्टोरी कुछ इस तरह स्टार्ट होती है। Star Lord की माँ अपने घर के सामने स्टेयर्स पे बैठ के फोन पे बात कर रही होती हैं कि तभी एक स्पेसशिप उनके गार्डन में आके गिरती है। वो देखने के लिए भागती हैं कि क्या हुआ है, तो उन्हें एक खून से सना आदमी स्पेसशिप से बाहर निकलता हुआ दिखाई देता है। वो उसकी मदद करने के लिए उसकी तरफ जाती हैं कि तभी वो आदमी उनकी तरफ अपनी गन पॉइंट कर देता है, पर वो थोड़ी देर बाद बेहोश हो जाता है और वो उसे उठा के अपने घर के अंदर ले जाती हैं और उसकी इंजरीज को ट्रीट करती हैं। और जैसा कि इसके बाद हर लव स्टोरी में होता है, दोनों मिलकर शिप को ठीक करते हैं, डिनर्स पे जाते हैं और फिर आखिरकार वो भी करते हैं जिसके बिना अपना Star Lord दुनिया में नहीं आता। आप समझ ही गए होंगे मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। और जैसा कि हर अच्छी चीज के साथ होता है, जेसन मेरेडिथ से कहता है कि उसके अपने प्लेनेट पे जाने का समय आ गया है, मगर मेरेडिथ उसे अपने साथ ले चलने के लिए कहती है, पर वो उसे समझाता है कि उसके प्लेनेट पर अभी वॉर चल रही है, इसलिए वो उसे नहीं ले जा सकता और वो उसे छोड़कर चला जाता है। मगर उसके जाने के बाद मेरेडिथ को पता चलता है कि वो प्रेग्नेंट है। इसके बाद स्टोरी आगे बढ़ती है और इस समय peter quill या Star Lord थोड़ा बड़ा हो चुका है और वो अपने किचन में अपनी माँ की मदद कर रहा होता है कि तभी एलियन रेस बडून के दो सोल्जर्स उसके घर के अंदर घुस आते हैं और उसकी माँ को मार डालते हैं और उसे भी मारने के लिए ढूंढ रहे होते हैं, पर तभी पीटर अपनी माँ की शॉटगन लेकर आता है और उन दोनों को मार डालता है। मगर शॉटगन का रिवर्स एक्शन पीटर को क्लोजेट के अंदर ढकेल देता है, जहां उसे एक गन मिलती है जो उसके पिता ने उसकी माँ को दी थी। लेकिन तभी एक स्पेसशिप उसके घर को उड़ा देती है और वो बाल बाल बचता है। हॉस्पिटल में जब वो सो के उठता है तो नर्स उसके पास वो गन लेके आती है, ये सोचकर कि वो एक टॉय गन है और वो ये गन देखकर खुश हो जाएगा।
अब हम सीधे आते हैं अभी के समय में, जिसमें हमें पता चलता है कि peter quill अपनी origin story किसी को सुना रहा है। वो बताता है कि उसकी माँ को बटून के सोल्जर्स ने इसलिए मारा क्योंकि स्पार्टेक्स एम्पायर और बटून रेस के बीच जंग चल रही थी और उसके पिता स्पार्टेक्स एम्पायर के राजा थे और अभी भी हैं और उनके बाद वो अगला राजा बनने वाला है। पीटर आगे बताता है कि बटून्स के सोल्जर को लगा कि जब उन्होंने उसके घर को उड़ाया तो वो भी मर गया, पर ऐसा नहीं हुआ और उसे ऑर्फनेज में डाल दिया गया। पर उसे किसी भी तरह स्पेस में आके अपनी माँ का बदला लेना था, तो उसने बड़े होने पे नासा ज्वाइन की और अब वो यहाँ है। वो कहता है कि बडून ने उसकी माँ को मारा और उसे भी मारने की कोशिश की, मगर उसके पिता ने कुछ भी नहीं किया, पर उसने बडून्स को नहीं छोड़ा और ये पक्का कर दिया है कि वो अर्थ पे वापस ना आ सकी। और अब हमें पता चलता है कि star lord ये सब चीजें आयरन मैन को बता रहा है और आयरन मैन ने भी गार्डियंस की टीम को ज्वाइन कर लिया है। अब बात करें star lord की माँ के मरने से लेके उसके गार्डियंस की टीम ज्वाइन करने के बीच की कहानी की, तो वो एक अलग सेपरेट सोलो 2016 की comic book Star Lord issue 1 में बताई गई है। इसमें हमें पता चलता है कि पीटर को नासा में एक मैकेनिक की जॉब मिल जाती है, मगर वो एक क्री शिप को चुरा लेता है और स्पेस में भाग जाता है, जहां उसकी शिप खराब हो जाती है और यहां उसे yondu और उसकी रेवेजर्स की टीम मिलती है और peter quill उन्हें ज्वाइन कर लेता है। और यहाँ होती है हमारी origin story खत्म। अब आते हैं इस बात पे कि star lord ने गार्डियंस की टीम कैसे और क्यों बनाई। गार्डियंस की टीम का फॉर्मेशन 2008 की Annihilation Conquest comic book series में हुआ। इसमें क्री के हाई कमांड ने peter quill को दो ऑप्शन में से किसी एक को चुनने को कहा, या तो वो जेल जाए या फिर वो एक ऐसी टीम बनाए जो क्री के लिए मिशंस पूरे कर सकें। और peter quill ने दूसरा ऑप्शन चूज किया और इस तरह गार्डियन ऑफ the Galaxy की टीम का फॉर्मेशन हुआ। 2008 की गार्डियंस की टीम के ओरिजिनल मेंबर्स में Star Lord, Adam Warlock, Gamora, Quasar, Rocket the Raccoon और ड्रैग the destroyer शामिल थे, मगर किसी ने भी अपने आप टीम को ज्वाइन नहीं किया। star lord ने मेंटिस से टेलीपैथिकली उनकी सोच को थोड़ा चेंज करा दिया ताकि वह उसकी टीम ज्वाइन कर लें, पर इवेंचुअली सबको पता चल गया कि उनको मेंटिस ने अपनी पावर से टीम में ज्वाइन कराया है और सबने टीम छोड़ दी और अपने अलग अलग मिशंस पे चले गए। पर rocket ने दोबारा नए मेंबर्स के साथ गार्डियंस की टीम बनाई जिसमें groot, मेंटिस और मेजर विक्ट्री शामिल थे। गार्डियंस की टीम के बनने के बाद से कई अलग अलग मेंबर्स ने उसे ज्वाइन किया, जैसे Iron Man, Angela, the Thing, Captain Marvel etcetera. पर मेन मेंबर्स हमेशा ही सेम रहे, जैसे कि star Lord, Gamora, Drax, Groot और rocket the raccoon. अब star lord की पावर की बात करें तो star lord के पास कोई सुपर पावर नहीं है, मगर वो हैंड टू हैंड कॉम्बैट और कोई भी हथियार चलाने में माहिर है। साथ ही उसके पास एलिमेंट गन भी है जो कि उसके डैड ने उसे दी थी, जिससे वो कोई भी एलिमेंट शूट कर सकता है, जैसे फायर, वाटर, अर्थ, विंड और इलेक्ट्रिसिटी। और हम हेलमेट कैसे भूल सकते हैं, ये हेलमेट star lord को सारे स्ट्रेटेजी डाटा देखने में मदद करता है, साथ ही स्पेस में उसके ऑक्सीजन लेवल को भी रेगुलेट करता है। तो इसी के साथ हमारा ये एपिसोड यहीं ख़त्म होता है और I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, और अगर पसंद आया तो लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट करना मत भूलिएगा। So thank you and good bye.